स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। Electronic mechanic theory second years के सीबीटी एग्जामिनेशन क्वेश्चंस की सीरीज में आज हम लोग करेंगे Part-4। इसके पहले चैनल पे 3 पार्ट हो चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट है। Electronic mechanics second year, first year, employability skill, workshop calculation and science हुआ इंजीनियरिंग ड्राइंग, सभी की प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ से आप जाके अपने ITI एग्जाम की अच्छी तैयारी कर सकते हैं। Part-4 में आज हम लोग करेंगे क्वेश्चंस। इसके पहले 3 पार्ट्स आपने नहीं देखे हैं, देख लीजिएगा, जिससे Part-4 समझने में और आसानी होगी आपको। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। साथ में वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। बिना आप लोगों के लाइक के पूरी मेहनत जो है ना थोड़ा सा कहीं ना कहीं वेस्ट हो जाती है, क्योंकि वीडियो सभी तक पहुंच नहीं पाती बिना आपके लाइक और शेयर के। टेलीग्राम चैनल हमारा tech study ITI, आप वहां पे भी जुड़ सकते हैं। बिना किसी देरी के क्वेश्चंस स्टार्ट करेंगे और एक एक क्वेश्चन को थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन के साथ समझेंगे। सिर्फ आंसर्स यहाँ पे नहीं देखेंगे, क्योंकि सिर्फ आंसर तो आप पीडीएफ से भी पढ़ सकते हैं, आंसर की देख के सिर्फ आंसर्स नहीं देखेंगे, ठीक है। थोड़ा उन्हें समझने की भी कोशिश करेंगे, क्या मिस्टेक्स हैं उसमें ये भी समझने की कोशिश करेंगे। और वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन हमने आपके लिए रखा जो कि प्रीवियस पार्ट से है, एज अ बोनस क्वेश्चन है, आपके रिवीजन के लिए है। उसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में सही सही जरूर कमेंट कीजिएगा। जिसका भी कमेंट सही होगा हम लाइक और रिप्लाई भी उस पर जरूर करेंगे। देखते हैं पहला क्वेश्चन। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 1 है, आ, 76 है, जो कि इस पार्ट का पहला क्वेश्चन होगा। What is the current rating of cartridge fuse used for domestic wiring. ध्यान दीजिए, घरेलू वायरिंग के लिए इस्तेमाल होने वाले कार्ट्रिज फ्यूज की करंट रेटिंग क्या है। अब यहाँ जो आपको ऑप्शंस मिल रहे हैं ना, आप सोच रहे होंगे इतना हायर करंट तो हम लोग घरों में यूज भी नहीं करते हैं, 1250 एम्पियर, 1350, 1450 या 1550। ध्यान दीजिए, कार्ट्रिज फ्यूज क्या होता है। कार्ट्रिज फ्यूज एक कार्ट्रिज, अ, तरह का बना होता है, कांच की एक केसिंग होती है जिसमें एक तार लगा होता है, आपने देखे भी होंगे। बट यहाँ पे H R C cartridge fuse जो होते हैं ना, ये लिखना था एक्चुअल में क्वेश्चन में। जो H R C cartridge fuse होते हैं, जो हाई रैप्चरिंग करंट, अ, कैपेसिटी जिनकी होती है, उनका यहाँ पे करंट 1250 एम्पियर होता है, ना कि ऐसे घरेलू वायरिंग में नॉर्मल कार्ट्रिज फ्यूज का। बट क्वेश्चन थोड़ा सा मिस्टेक कह सकते हैं निमी का, लेकिन यही है फिलहाल आपका भारत स्किल मॉक टेस्ट पे भी, नए पीडीएफ में भी, पुराने पीडीएफ में भी। तो 1250 एम्पियर आपका यहाँ राइट आंसर होगा। हो सकता है आपके क्वेश्चन एग्जाम में जो है यहाँ पे H R C cartridge fuse लिख के भी आ सकता है, ठीक है। कार्ट्रिज फ्यूज़ कैसा दिखता है, कुछ इस तरह का दिखता है, उसके ऊपर करंट रेटिंग लिखी होती है, साथ में इनके कलर कोड भी होते हैं, अलग-अलग कलर के फ्यूज़ का अलग-अलग कैपेसिटी भी होता है, उससे भी आप इन्हें पहचान सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल आप 1250 एम्पियर यहाँ समझ के रखिएगा, घरेलू वायरिंग के लिए इस्तेमाल होने वाले कार्ट्रिज फ्यूज़ की करंट रेटिंग। अगला क्वेश्चन है 77 number, what the current rating of rewirable fuse used for domestic wiring. Rewirable fuse, ठीक है, इसके बारे में प्रीवियस पार्ट में अच्छे से बात हो चुकी है। तो घरेलू वायरिंग के लिए जो रिवायरेबल फ्यूज होते हैं, पुनः उपयोग किए जाने वाले फ्यूज होते हैं, उनकी करंट रेटिंग क्या होती है। 200 एम्पियर, 300 एम्पियर, 400 एम्पियर या 500 एम्पियर। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए 200 एम्पियर, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what the name of the part marked as X in the MCB. ये आपका एमसीबी है जो आप मिनिएचर सर्किट ब्रेकर देखते हैं ना, बाहर बाहर आपको सिर्फ दिखता है। यहाँ आप देख रहे हैं नॉब जिसे आप उठाते या गिरा देते हैं, जो ऑटोमेटिक उठता है या गिरता भी है अगर कुछ ऐसा फॉल्ट आता है उस केस में। तो अंदर कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है उसका जो कि आपको बाहर से कभी दिखता नहीं, इतना कॉम्प्लिकेटेड होता है इसका डिजाइन एंड कंस्ट्रक्शन सब कुछ, इसीलिए थोड़े महंगे भी आते हैं, आपने देखा होगा। तो एक्स पार्ट क्या है, तो एक्स पार्ट है यहाँ पे इसका सोलेनॉइड। क्या है, सोलेनॉइड है यहाँ पे, सोलेनॉइड कॉइल कह सकते हैं आप उसको। एंड अब यहाँ देख लेते हैं सम, कंप्लीट एक बार पार्ट, जिससे कोई और भी पार्ट अगर आपसे पूछा जाए तो आप आंसर कर सकें। ऊपर ये पोर्शन आप देख रहे हैं, इसको यहाँ पे बोलते हैं अपर टर्मिनल या इनकमिंग सप्लाई बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये एक देख रहे हैं आप, ये इसको बोलते हैं thermal, thermal protection by metal. ये बाई मेटेलिक एक रॉड होता है थर्मल प्रोटेक्शन के लिए, ठीक है। ये आपका यहाँ पे आर्क चैम्बर है, इसी को हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेट प्रोटेक्शन या इसी को सोलनाइड या मैग्नेटिक कॉइल कहते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, सोलनाइड या मैग्नेटिक कॉइल होती है आपकी ये। नीचे आप देख सकते हैं ये है आपका फिक्स्ड कॉन्टैक्ट, ये आपका क्या है, मूविंग कॉन्टैक्ट है, ठीक है। एंड ये आपका नीचे वाला क्या पोर्शन क्या है, लोअर टर्मिनल, जिसे यहाँ पे आउटगोइंग लोड भी बोलते हैं, ठीक। इधर स्पेस फॉर आइडेंटिफिकेशन मार्क, यहाँ कुछ लिखा रहता है पीछे साइड में। ये इसका ऑपरेशन करने के लिए जो ऑपरेटर हैं जिससे आप लिफ्ट करते हैं उसे, ये इसका पूरा ऑपरेटिंग मैकेनिज्म है इधर जिस पे लगा है, जिससे आप लिफ्ट करते हैं, बैठाते हैं उसको। एंड ये आपका यहाँ पे है ट्रिपिंग लीवर, जैसे हटता है ऑटोमेटिकली आपकी एमसीबी क्या होती है, गिर जाती है, इसी को कहते हैं यहाँ पे ट्रिपिंग लीवर, ठीक है। अब वो काम कैसे करता है, काम इस तरह करता है कि जब आपका ओवर लोड या ओवर करंट आता है तो क्या होता है, हीट भी बढ़ती है सर्किट में। जब हीट बढ़ेगी तो जो आपका थर्मल प्रोटेक्शन बाई मेटल है ना, ये क्या होगा, हीट के साथ इसका एक होता है ना एक्सपेंशन होगा, उसी बेसिस पे आपकी काम करती है एमसीबी, ठीक है। तो ये कंप्लीट इसके पार्ट्स हो गए, मेजर मेजर पार्ट्स हमने यहाँ पे बता दिए। अब आप आसानी से समझ पाएंगे। ये पार्ट आपका क्या था, सोलनाइड था, ठीक है। ये पार्ट आपका क्या है, ऑपरेटर है। ये क्या है, ऑपरेटिंग मैकेनिज्म है, ठीक है। यहाँ पे ये थर्मल एक्सपेंशन आपकी रॉड जो दी हुई है, ठीक, कॉन्टैक्ट्स दिए हैं, सब कुछ आपका यहाँ पे अब आपको दिख जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे 79 number, what the name of the relay used in electrical circuit. एक इलेक्ट्रिकल सर्किट में विद्युत परिपथ में प्रयुक्त इस रिले का आपको नाम बताना है क्या है। तो ये है आपका ड्राई रीड रिले। कौन सा रिले है, इसे हम लोग कहते हैं ड्राई रीड रिले। इसमें क्या होता है, इस तरह के आप देखेंगे एक आ, बना होता है, ये एक कांच की ट्यूब होती है जिसके अंदर ना इनर्ट, मतलब इनर्ट गैसेज होती हैं, ऐसे कहिए आप यहाँ पे इनर्ट गैसेज फिल होती हैं, ठीक है। ये ओपन रीड कॉन्टैक्ट है, यहाँ पे कॉन्टैक्ट जब क्लोज होता है तब होता है, ठीक है। ये यहाँ पे जो दिया गया आपका, ये जो दिया ना, ये फेरोमैग्नेटिक आपकी क्या होती हैं, ब्लेड्स होती हैं, जिन्हें हम यहाँ पे रीड्स कहते हैं। एक ग्लास कैप्सूल के अंदर ये जो है रखी गई रहती हैं एंड इसमें ग्लास कैप्सूल में क्या होता है, इनर्ट गैस आपकी जो है भरी होती है।
तो ये क्या हो गया आपका ड्राई रीड रिले हो गया। जब भी आप ऐसा रिले देखें तो आप आसानी से उसका आंसर कर पाएंगे यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे, what the current rating of tinned copper wire 40 S W G, मतलब स्टैंडर्ड वायर गेज पे उसकी साइज क्या है, 40 है, यूज्ड फॉर रिवायरेबल फ्यूज, पुनः उपयोग करने योग्य फ्यूज के लिए उपयोग किए जाने वाले टिंटेड, ठीक है, टिंड जिसे कहते हैं टिंड, सॉरी हाँ, टिंडेड या tinned copper wire 40 S W G की करंट रेटिंग क्या होगी? तो इसकी करंट रेटिंग होगी आपकी 1.5 एम्पियर। कितनी होगी? 1.5 एम्पियर होगी 40 S W G rewirable fuse copper wire की। ठीक, अगला क्वेश्चन है, what the name of the, the fuse cartridge part marked as X. X के रूप में चिन्हित जो कार्ट्रिज फ्यूज है इसका भाग, मतलब इसका नाम बतानी है। आपका एक कार्ट्रिज फ्यूज का यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, डायग्राम दिया गया है, इसमें एक्स वाले पार्ट का नाम बताना है। तो एक्स के साथ साथ सभी पार्ट का हम लोग यहाँ पे नाम देख लेंगे क्या होता है। फिलहाल जो आपका एक्स वाला पोर्शन है इसे हम लोग कहते हैं ब्रेक इंडिकेटर। क्या कहते हैं? ब्रेक इंडिकेटर कहते हैं। बाकी पार्ट्स के आप यहाँ नाम देखिए क्या है। ये आपका होता है जो ये पोर्शन आपका दिख रहा है इसे हम लोग कहते हैं हेड कॉन्टैक्ट। क्या कहते हैं? हेड कॉन्टैक्ट कहते हैं। यहाँ पे ये जो आपका दिख रहा है ये, ये वाला पोर्शन, ये क्या है आपका फ्यूज वायर है, ठीक। ये यहाँ पे सैंड फिलिंग रहती है, जो यहाँ पे शो नहीं किया गया, क्या रहती है? सैंड फिलिंग होती है, ठीक है। ये सिरेमिक फ्यूज बॉडी होती है आपकी, एंड इसे हम लोग कहते हैं फुट कॉन्टैक्ट, ठीक है। जैसे ऊपर वाला हेड कॉन्टैक्ट है, ये क्या है? फुट कॉन्टैक्ट है। एंड ये पोर्शन आपका क्या हो जाता है यहाँ पे, इसे हम लोग कहते हैं ब्रेक इंडिकेटर। क्या बोलते हैं? Break indicator, option number D. Next है क्वेश्चन यहाँ पे, what the full form of the abbreviation E L C B used in electrical circuit. E L C B previous part में भी बात की गई थी। ई एल सी बी क्या है यहाँ पे? लीकेज करंट बताता है, कहाँ का? अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर है। क्या है? Earth leakage circuit breaker. Option number D आपका राइट आंसर हो जाएगा, अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर इसका राइट आंसर है। कुछ इस तरह दिखता है आपका अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर, ठीक है। ई एल सी बी होता है, एम सी सी बी होता है, एम सी बी होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे 83 number, what the type of relay. इस रिले का आपको प्रकार बताना है कि ये किस तरह का रिले है। थर्मल रिले है, ड्राई रीड रिले है, इम्पल्स रिले है या लैच रिले है। तो ड्राई रीड तो अभी पीछे हम लोगों ने देखा, वो तो नहीं हो सकता आपका। इसे हम लोग बोलते हैं इम्पल्स रिले। क्या बोलते हैं? Impulse relay. ये एक तरह का लैचिंग रिले भी एक्चुअल में होता है, बट ये आपका फिलहाल यहाँ पे इम्पल्स रिले है। इम्पल्स रिले का काम क्या होता है यहाँ पे, ये एक लैचिंग रिले का ही टाइप है, बट उससे थोड़ा सा अलग है। अलग इस केस में है कि इसमें जो आपका कांटेक्ट होता है ना, वो एक एक पल्स के साथ, विद ईच पल्स वो जो कांटेक्ट होता है वो ट्रांसफ़र होता है। मतलब इम्पल्स जैसा नाम है ना कि ईच पल्स, हर एक पल्स के साथ जो इसका कांटेक्ट होता है वो आप यहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है।
तो इसीलिए इसका प्रयोग कहाँ करते हैं कि मान लीजिए आपका कोई एक सिंगल डिवाइस है, उसकी स्विचिंग में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं ऑन या ऑफ करने के लिए। एक या एक से ज़्यादा लोकेशन से भी आप जो है एक पुश बटन लगा के इसका हम प्रयोग कर सकते हैं इम्पल्स रिले का। जनरली इसका जो प्रयोग करते हैं लाइटिंग सर्किट जो होती है उसमें, या जो कन्वेयर्स होते हैं ना उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग? इम्पल्स रिले का। अगला क्वेश्चन है, which series MCB used for protection of motor. Motor की सुरक्षा के लिए किस सीरीज की एमसीबी का प्रयोग किया जाता है? एमसीबी मतलब क्या आपका? Miniature circuit breaker. तो मोटर की सुरक्षा के लिए L series, F series, G series या डीसी सीरीज। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे हम लोग जी सीरीज यूज़ करते हैं। जो डीसी सीरीज एमसीबी होती है ना, ये आपका जनरली जो डीजी, डीई सेट होते हैं, आपके डीजी सेट जो डीजल जनरेटर सेट्स होते हैं या आपका जो लोकोमोटिव होता है उन सब में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, जी सीरीज आपका कहाँ प्रयोग किया जाएगा? प्रोटेक्शन ऑफ मोटर के केस में। ठीक, एल सीरीज आपका जनरली कल हमने बात की थी किसमें प्रयोग करते हैं हम लोग, एल सीरीज का जनरल लाइटिंग या आपका गीजर वगैरह में भी प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे 85 number, what is the breaking capacitor of a DC series MCB. एक डीसी सीरीज एमसीबी की जो ब्रेकिंग कैपेसिटी है, कैपेसिटर है, वो क्या होता है? तो ये होता है आपका option number A six kilo ampere. ठीक है, इसे हम लोग कहते हैं 6000 एम्पियर भी कह सकते हैं। कल एक बार डीसी सीरीज एमसीबी की बात हुई थी तो उसमें हमने आपको बताया भी था कि जो डीसी सीरीज एमसीबी होती है उसका जो यहाँ पे वोल्टेज 220 वोल्ट डीसी पे काम करती है एंड साथ में उसका जो यहाँ पे ब्रेकिंग कैपेसिटर है आपका डीसी सीरीज एमसीबी का, अगर करंट में देखें तो 6000 एम्पियर तक का आप वहाँ पे पा सकते हैं, यानी 220 वोल्ट डीसी एंड 6000 एम्पियर या 6 किलो एम्पियर आप कह सकते हैं करंट। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए उसी से रिलेटेड है, what the maximum voltage rating for DC series MCB. जो डीसी सीरीज एमसीबी होगी उसके लिए मैक्सिमम वोल्टेज रेटिंग क्या है? तो वो है आपकी 220 वोल्ट। ठीक है, कुछ इस तरह दिखती है आपकी डीसी सीरीज एमसीबी। इसमें ना डीसी लिखा भी रहेगा आपका। ठीक है, डीसी आपको जनरली लिखा मिल जाएगा, जो भी सीरीज होती है ना वो एमसीबी के ऊपर जनरली प्रिंटेड रहता है। अगला क्वेश्चन है 87 number, what the maximum current rating for 4 pole MCB. 4 pole MCB के लिए अधिकतम करंट रेटिंग क्या होगी? इसे भी आप लोग याद कर लीजिएगा। 4 पोल एमसीबी के लिए मैक्सिमम करंट रेटिंग जो होती है वो होती है 60 एम्पियर। क्या होती है? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका सही है, 60 एम्पियर। 4 पोल एमसीबी के लिए मैक्सिमम करंट रेटिंग क्या होगी? 60 एम्पियर। अगला क्वेश्चन है 88 number, what the fusing factor of a rewirable fuse selected for over current protection in a circuit. एक सर्किट में ओवर करंट प्रोटेक्शन के लिए चुने गए पुनः प्रयोज्य फ्यूज का फ्यूजिंग फैक्टर क्या है? तो यहाँ पे पुनः प्रयोज्य मतलब है रिवायरेबल फ्यूज, तो उसका फ्यूजिंग फैक्टर क्या होगा? प्रीवियस पार्ट में भी डिस्कस हुआ था, उसका फ्यूजिंग फैक्टर होगा 1.4। इसी जगह अगर आपका एचआरसी होता, ठीक है, एचआरसी फ्यूज होता रिवायरेबल, तो 1.1 आपका राइट आंसर होता। ठीक है, तो यहाँ राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका 1.4।
अच्छा, फ्यूजिंग फैक्टर होता क्या है, इसके बारे में बात एक बार कर ही लेते हैं, शायद आप लोग अगर भूल गए हो तो। तो फ्यूजिंग फैक्टर होता है आपका fusing current F C upon rated current. जो रेटेड करंट है और फ्यूजिंग करंट है दोनों का जो रेशियो है इसी को हम लोग कहते हैं फ्यूजिंग फैक्टर। अगला question 89 number, what the name of the current interrupted by the circuit breaker. Circuit breaker द्वारा बाधित करंट का नाम क्या होता है? रेटेड करंट बिल्कुल नहीं, रेजिडुअल करंट नहीं, अर्थ लीकेज करंट नहीं, प्रोस्पेक्टिव फॉल्ट करंट। जी हाँ, यही होता है आपका सर्किट ब्रेकर के साथ जो है जो करंट इंटरप्ट करता है उसी को कहते हैं क्या, पीएफसी कहते हैं, जनरली प्रोस्पेक्टिव फॉल्ट करंट कहते हैं इसे, ठीक है। अब ये होता क्या है, ये आपका एक्चुअल में हाईएस्ट अमाउंट ऑफ करंट होता है जो कि यहाँ पे जो आपका फॉल्ट कंडीशन है उसमें स्ट्रीम कर सकता है, ठीक है। फॉल्ट कंडीशन में स्ट्रीम कर सकता है, वही आपका ये मैक्सिमम करंट है आपका प्रोस्पेक्टिव फॉल्ट करंट इसको बोलते हैं, या पीएफसी भी शॉर्ट में इसे बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है 90 number, which relay has contact arrangements to break, make और ट्रांसफर कॉन्टैक्ट कॉम्बिनेशन। संपर्क संयोजन तोड़ने, बनाने या स्थानांतरित करने के लिए किस रिले में संपर्क व्यवस्था यानी कॉन्टैक्ट का अरेंजमेंट होता है? ड्राई रीड रिले में, लैचिंग रिले में, मरकरी वेटेड कॉन्टैक्ट रिले में या क्लैपर टाइप आर्मेचर रिले में। राइट आंसर आपका option number D, clapper type armature relay, ठीक है। कुछ इस तरह दिखता आपका ये क्लैपर टाइप आर्मेचर रिले। इसमें यहाँ एक क्लैपर लगे होते हैं, क्या लगे होते हैं, क्लैपर्स लगे होते हैं, ठीक है। बाकी इसमें एक मूवेबल कॉन्टैक्ट होता है, एक नॉन मूवेबल कॉन्टैक्ट होता है, एक आर्मेचर भी आपका यहाँ पे लगा रहेगा। ये आपका हील पीस है, ये आपकी कॉइल है, ये पुश रॉड है, ठीक है। ये सारे इसके पार्ट होते हैं, ठीक है। 91 नंबर क्वेश्चन है, which relay functions whenever the current in the coil reaches on upper limit. जब कॉइल में करंट अपर लिमिट पर पहुंचता है, ऊपरी सीमा पे, तो कौन सा रिले कार्य करता है? Latching relay, under current relay, current sensing relay, voltage sensing relay. देखिए यहाँ करंट अपनी सीमा पे पहुंच रहा है तो रिले काम कर रहा है, इसका मतलब वो रिले करंट को क्या कर रहा है, सेंस कर रहा है। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, करंट सेंसिंग रिले। अब देखिए वोल्टेज सेंसिंग रिले कहाँ काम करेगा, जनरली स्टेबलाइजर वगैरह में, ठीक है, क्योंकि हमें वोल्टेज हम सेंस करेंगे तभी तो हम उसे मेंटेन कर पाएंगे स्टेबलाइजर से, तो स्टेबलाइजर में वोल्टेज सेंसिंग रिले का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 92 है, which device is used in electrical installations to protect from electric shock. बिजली के झटके से बचने के लिए विद्युत प्रतिष्ठानों में किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? एमसीबी का, एमसीसीबी का, ईएलसीबी का या इंसुलेटर्स का। राइट आंसर है आपका option number C, ELCB, earth leakage circuit breaker का हम लोग प्रयोग करते हैं किससे बचने के लिए? इलेक्ट्रिक शॉक से, विद्युत के झटके से बचने के लिए। किसमें प्रयोग करेंगे? इलेक्ट्रिक इंस्टॉलेशंस में।
अगला क्वेश्चन है ninety three number, which type of relay is use in voltage stabiliser. देखिए अभी एक क्वेश्चन पीछे हमने बात की थी इसकी कि जो वोल्टेज स्टेबलाइजर है उसमें किस प्रकार के रिले का उपयोग किया जाएगा, latching relay, under current relay, current sensing relay या वोल्टेज सेंसिंग रिले। तो वोल्टेज स्टेबलाइजर में आपका वोल्टेज सेंसिंग रिले यूज़ करेंगे, वही वोल्टेज को सेंस करेगा एंड फीडबैक देगा, उसके बेसिस पे आपका आउटपुट वोल्टेज जो होगा कंट्रोल होगा। ठीक है, उसमें क्या मिलता है आपको, स्टेबलाइजर में आपको एक स्टेबल वोल्टेज मिलता है, भले आपका जो लाइन आ रहा है, जो सप्लाई आ रहा है वो फ्लक्चुएट हो, कम या ज़्यादा हो, लेकिन आपको आउटपुट क्या मिलता है, एक स्टेबल वोल्टेज मिलता है आपको। नेक्स्ट है question 94 number, what the name of the device. इस डिवाइस का आपको नाम बताना है क्या है, स्टार्टर है, रिले है, कॉन्टैक्टर है या स्विच है। ये आपका है कॉन्टैक्टर। क्या है, ऑप्शन नंबर सी कॉन्टैक्टर बोलते हैं इसे। नेक्स्ट है क्वेश्चन, ये प्रीवियस पार्ट में भी था, what the maximum earth fault loop impedance if an E L C B with the rated tripping current of 30 milli ampere. तो जब 30 मिली एम्पियर की रेटेड कोई ई एल सी बी होती है और उसका मैक्सिमम अर्थ फॉल्ट जो प्रतिबाधा जब ज्ञात की जाती है तो वो आपकी आती है सोलह सौ छाछठ, या कई बार तो सोलह सौ छाछठ दशमलव छः छः या सोलह सौ सड़सठ होती है ये। तो इसको आप लोग याद कर लीजिए, सोलह सौ छाछठ ओम होती है उसकी प्रतिबाधा। ठीक है, कितनी होती है, सोलह सौ छाछठ ओम। अगला क्वेश्चन है 96 number, what the fusing current for a rewirable fuse. एक रिवायरेबल फ्यूज के लिए फ्यूजिंग करंट क्या होता है। यहाँ देखिए फ्यूजिंग फैक्टर नहीं पूछा, फ्यूजिंग करंट पूछा है, तो वो होता है आपका 1.4 टू 1.7। एक्चुअल में एक तरह से वही है, बस क्वेश्चन को थोड़ा अलग तरीके से लिखा गया। तो राइट आंसर क्या हो गया आपका 1.4 टू 1.7। अगर सिर्फ 1.4 होता तो हम लोग 1.4 चूज करते हैं यहाँ पे, ठीक है, बट यहाँ पे 1.4 टू 1.7 कैटेगरी दी गई, तो आप इसे भी यहाँ पे सही कर सकते हैं। नेक्स्ट है question, which parameter opens the fuse element under fault without damaging the load. कौन सा पैरामीटर है जो लोड को नुकसान पहुंचाए बिना फॉल्ट के तहत फ्यूज को क्या करता है, खोल देता है। Current rating, voltage rating, power rating या रैप्चरिंग कैपेसिटी। तो आपकी यही रैप्चरिंग कैपेसिटी है जो क्या होता है, मान लीजिए आपके घरों में सप्लाई आ रही, यहाँ पे आपने लगाया हुआ है फ्यूज, ठीक है, आगे आपके बाकी इक्विपमेंट्स हैं, जो बाकी आपके इक्विपमेंट्स लगे हुए हैं, क्या होगा जब भी ऐसा कुछ होगा, यहाँ पे फॉल्ट होगा, ठीक है, तो इन सबको डैमेज किए बिना ये क्या होगा, फ्यूज आपका ये रैप्चर हो जाता है, उसी को कहते हैं उसकी रैप्चरिंग कैपेसिटी। अगर हम फ्यूज को क्या करें, उन सब जो आगे हमारी वायरिंग है उन सबसे ज़्यादा रेटेड करंट का लगा दें तो क्या होगा आपका फ्यूज उड़ेगा ही नहीं, बाकी सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी आपकी। अगला क्वेश्चन है ninety eight number, which relay used for the time delay purpose. Time delay उद्देश्य के लिए किस रिले का उपयोग किया जाता है। देखिए टाइम डिले पर्पज के लिए हम लोग यूज़ करते हैं यहाँ पे थर्मल रिले। किसका रिले यूज़ करते हैं, थर्मल रिले का यूज़ करते हैं, जो कि थर्मल एक्सपेंशन के सिद्धांत पे काम करता है। इसमें वही एक बाई मेटेलिक जो है आपकी स्ट्रिप्स यूज होती हैं। जब ओवर करंट होता है तो क्या होगा, हीटिंग होती है आपकी, ये उसी हीटिंग के बेस पे कितना हीट आने पे कितना एक्सपेंड होती है उसके बेसिस पे आपका रिले काम करता है। इसीलिए यहाँ पे टाइम डिले हम क्या कर सकते हैं, इसमें सेट कर सकते हैं उनके थर्मल एक्सपेंशन के अकॉर्डिंग कि इतना करंट आएगा तो इतने टाइम में इतना एक्सपेंड हो जाएगा, उसके बेसिस पे क्या करता है ये एक्ट करता है आपका कौन सा रिले, थर्मल रिले। ठीक है, कुछ इस तरह काम करता है। आपको जस्ट यहाँ जूम करके दिखा दें आपको। जैसे मान लीजिए यहाँ पे नॉर्मल करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है, ये आपकी पावर सर्किट है, यहाँ हीटर एलिमेंट लगे हुए हैं, ये है आपका जो रिले वाला मैकेनिज्म बनाया गया, ये बाई मेटेलिक स्ट्रिप है। ठीक है, जैसे हीटेड होगी यहाँ क्या होगा, हीट हुई तो ये क्या होगी, एक्सपेंशन होगा या इस तरह बेंड हो गई तो आपको यहाँ पे कॉन्टैक्ट जो है मिल जाएगा एंड ओवरलोड करंट आते ही आपका क्या होगा, ट्रिप मैकेनिज्म आपका काम करने लगेगा। अगला क्वेश्चन है 99 number, which relay is operating with very low power. कौन सा रिले बहुत कम शक्ति के साथ काम कर रहा है या करता है? Reed relay, impulse relay, thermal relay या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए, जो रीड रिले होता है ये आपका सबसे कम ऑपरेटिंग जो पावर है उस पर ये काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 100 नंबर यहाँ पे, what the current rating of cartridge fuse with brown colour code. भूरे रंग के कोड के साथ कार्ट्रिज फ्यूज की करंट रेटिंग क्या होती है? एक एम्पियर, दो एम्पियर, चार एम्पियर या पाँच एम्पियर। तो भूरे रंग का ब्राउन कलर का होता है चार एम्पियर। कहीं कहीं आपको ये पिंक भी मिलेगा, बट यहाँ पे हम आपको एक टेबल दिखा दे रहे हैं। ठीक है, पिंक का होता है दो एम्पियर, ब्राउन का चार एम्पियर, ग्रीन का छः एम्पियर, रेड का दस एम्पियर, ग्रे का सोलह एम्पियर, ब्लू का बीस एम्पियर, येलो पच्चीस एम्पियर, ब्लैक पैंतीस एम्पियर, वाइट पचास एम्पियर और कॉपर कलर का रहेगा तो सिक्सटी थ्री एम्पियर। ठीक है, ये आपके यहाँ पे कलर कोडिंग के हिसाब से कार्ट्रिज फ्यूज़ का रेटिंग दिया हुआ है। तो ब्राउन का कितना आया यहाँ पे, चार एम्पियर आया। ठीक है, इसको आप लोग याद कर लीजिए, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इसका। अब आ गई आपकी बारी, which colour of solder mask is used on PCB. Printed circuit board PCB पर सोल्डर मास्क का कौन सा कलर इस्तेमाल किया जाता है? ब्राउन यानी भूरा, ऑरेंज यानी नारंगी, ग्रीन यानी कि हरा या वायलेट यानी बैगनी। जो भी राइट आंसर आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। सही आंसर पे हम लाइक और रिप्लाई भी करेंगे। वीडियो कैसी लगी ये भी आपको बताना है। वीडियो को लाइक और शेयर भी आप ही को करना है एंड चैनल को सब्सक्राइब अभी भी नहीं किया आपने तो ज़रूर कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको सभी तरह की पढ़ाई की वीडियोज़ के साथ साथ ITI की जॉब और ITI के अप्रेंटिसशिप की वीडियो भी रेगुलर बेसिस पे मिलती रहेगी। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट में।